दोस्तों, केंद्र की सरकार ने IAS, IPS और IFS अफसर की अकाउंटेबिलिटी को फिक्स करने के लिए एक और उनके ऊपर ऑब्लिगेशन लगाया। ऑब्लिगेशन ये है कि हर IAS, IPS, IFS officer को अगर स्टॉक मार्केट में कोई ट्रांजैक्शन करनी है तो केंद्र की सरकार को बताना पड़ेगा, तो वो वैसे भी बताते हैं। यहां पे स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट ये है कि एक IAS, IPS, IFS officer की जितनी बेसिक पे है उस बेसिक पे के छह गुने से ज्यादा अगर वो स्टॉक मार्केट में या शेयर की डीलिंग में या किसी भी और प्रकार के इन्वेस्टमेंट में खर्च करता है तो उसको केंद्र की सरकार को बताना पड़ेगा। तो मान लो कोई नया IAS ऑफिसर रिक्रूट करके होके गया है, उसकी चौवन हजार बेसिक पे है या लमसम मान लीजिए साठ हजार बेसिक पे है, तो साठ हजार बेसिक पे इंटू साठ तो हो गया तीन लाख साठ हजार। तीन लाख साठ हजार से ज्यादा का चाहे उसने शेयर मार्केट का शेयर खरीदा हो, बॉन्ड खरीदा हो, कोई कार खरीदी हो। अब आज की डेट में कोई भी कार चार लाख रुपए से तो कम में आती नहीं, नैनो छोड़ दो तो। तो लिटरली आपकी बेसिक पे के छह गुने से ज्यादा का अगर आप कोई भी इन्वेस्टमेंट करते हो, इररिस्पेक्टिव ऑफ the fact कहां कर रहे हो, तो आपको केंद्र की सरकार पर बताना पड़ेगा। और ये जो नियम कानून लगाए गए हैं, this is in excess to, या फिर कह लो this is in addition to the rules which are mentioned under sixteen four of the All India Services Conduct Rule 1968। एक बार को All India Services Conduct Rules 1968 पे आ जाते हैं और इस पर्टिकुलर रूल के 16 क्लॉज 4 में हम लोग जाते हैं। जब आप इस रूल के 16 क्लॉज 4 में पहुंचोगे तो आपको मैं पढ़ के बताता हूं, देखिए क्या लिखा हुआ है। Every member in the service shall intimate the government in respect of each transactions whose value exceeds 2 month basic pay of the member of the service within a month of completion of such transaction. तो बेसिकली अगर मान लीजिए कि किसी IAS, IPS या IFS अफसर की या फिर civil services, all India services में काम करने वाले अफसर की, वो तीन ऑल इंडिया सर्विसेज में पे आईपीएस, IFS और इंडियन फॉरेस्ट सर्विसेज, फॉरेन नहीं, तो इन तीन सर्विसेज में काम करने वाले जो अफसर हैं, अगर वो अभी जो नियम है सोलह चार, वो ये बोलता है कि उनकी दो महीने की बेसिक पे से ज्यादा का वो कोई भी ट्रांजैक्शन करते हैं। अब मान लो नया लगा हुआ रिक्रूटेड IAS ऑफिसर की बेसिक पे है चौवन हजार रुपए, तो उसका दुगना हो जाएगा एक लाख आठ हजार रुपए। तो कल की डेट में वो अगर अपने लिए या अपनी फैमिली मेंबर के लिए एक लाख दस हजार की स्कूटी खरीद लेता है हाई एंड की, जी हाँ आजकल महंगी स्कूटी तक एक लाख दस हजार की आ जाती है, तो उसको सरकार को बताना पड़ेगा कि उसने एक लाख दस हजार की स्कूटी खरीदी है। तो प्रेजेंट नियम सोलह क्लॉज चार क्या बोलता है IAS, IPS और IFS अफसरों के लिए कि बेसिक पे का दुगने से ज्यादा का अगर कोई भी ट्रांजैक्शन आप करते हो, कहीं भी करते हो, तो आपको केंद्र की सरकार को इंटीमेट करना पड़ेगा। और अगर यही ट्रांजैक्शन आपका किसी एक ऐसे इंडिविजुअल से है जिसके साथ आप ऑफिशियल कैपेसिटी में डील कर रहे हो, तो उस केस में आपको सरकार से प्रीवियस सैंक्शन लेनी पड़ेगी। तो कल की डेट में आप कहीं पे एसडीएम पोस्टेड हो या फिर कलेक्टर पोस्टेड हो और आईएएस रैंक में हो, अब राज्य की सरकारों के नियम कानून कंडक्ट के अलग होते हैं, बट अब अगर आप आईएएस हो और केंद्र की सॉरी राज्य की सरकार में पोस्टेड हो एज अ कलेक्टर और वहां के किसी कॉन्ट्रैक्टर के साथ डीलिंग कर रहे हो पर्सनल कैपेसिटी में, तो सरकार से आपको रिटर्न परमिशन लेनी पड़ेगी। हालांकि ऐसा कोई करता नहीं है। तो भैया अभी तक सोलह चार में यह लिखा था कि IAS, IPS, IAS, IFS अफसर की बेसिक पे के दोगुने से ज्यादा का ट्रांजैक्शन रिपोर्ट करना है, अब छह गुने से ज्यादा का ट्रांजैक्शन रिपोर्ट करना है पूरे साल में। ये जो दो महीने बेसिक ये बेसिक पे का एक ट्रांजैक्शन रिपोर्ट होगा, मतलब ओवरऑल अगर आप कोई एक ट्रांजैक्शन करते हो जो कि आपके दो महीने की बेसिक पे को एक्सीड करता है तो आपको सरकार को बताना सोलह चार में। लेकिन कभी-कभी क्या होता था कि ये आईएएस अफसर कैसे काम करते हैं, मतलब कोई भी IAS, IPS, IFS अफसर कह लो कि उसकी बेसिक पे मान लो साठ हजार रुपए, तो एक लाख बीस हजार से ज्यादा का ट्रांजैक्शन उसको रिपोर्ट करना है, तो ट्रांजैक्शन करेगा एक, एक लाख का, अस्सी हजार का, सत्तर हजार का, तो वो उसको रिपोर्ट करने की जरूरत नहीं। अब अगर मान लो एक लाख के उसने दस ट्रांजैक्शन कर दिए तो दस लाख का अमाउंट हो गया, बीस ट्रांजैक्शन कर दिए तो बीस लाख का अमाउंट हो गया पूरे साल में। तो अब साल की भी लिमिट लगा दी गई। अब तक सोलह चार के अंदर एक ट्रांजैक्शन पे लिमिट थी कि आप दो महीने की बेसिक पे से ज्यादा का ट्रांजैक्शन नहीं करोगे, आप पूरे साल पे भी लिमिट लगा दी गई है। तो आपकी बेसिक पे जितनी भी है उसके छह गुने से ज्यादा अगर आप पूरे साल में खर्च करते हो स्टॉक पे, शेयर पे या किसी भी और इन्वेस्टमेंट में, तो भी आपको सरकार को बताना। इसका प्रॉपर प्रोफॉर्मा IAS, IPS और IFS अफसरों के बीच में सर्कुलेट किया जा रहा है, उसको वो भरेंगे और केंद्र की सरकार को प्रोवाइड करेंगे। देखिए टेक्निकली दोस्तों, ये जो ऑल इंडिया सर्विसेज में काम करने वाले ऑफिसर है, IAS, IPS अफसर या फिर केंद्र की सरकार के किसी भी डिपार्टमेंट में काम करने वाला ऑफिसर, ग्रुप ए हो, ग्रुप बी हो, ग्रुप सी हो, उसके ऊपर बहुत प्रकार के रिस्ट्रिक्शंस हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर आप ऑल इंडिया सर्विसेज में नहीं हो, सबॉर्डिनेट सर्विसेज में हो, तो पचास हजार रुपए से ज्यादा की अगर आप कोई चीज खरीदते हो तो आपको सरकार में इंटीमेशन देना है। अगर आप ऑफिस आते हो तो आपके जेब में चार हजार रुपए से ज्यादा है तो आपको कैश रजिस्टर में एंट्री करनी पड़ेगी। अगर आप दिल्ली में रहते हो और दिल्ली से मान लो मसूरी घूमने के लिए जाना है आपको तीन दिन, तो केवल आपको छुट्टी नहीं लेनी है, आपको स्टेशन लीव परमिशन भी लेनी है। आपके बॉस को पता होना चाहिए कि जिस हेडक्वार्टर्स में आपकी पोस्टिंग है आप उस हेडक्वार्टर्स को छोड़ के जा रहे हो। अगर आपको विदेश जाना है तो विदेश जाने के लिए आपको अपने डिपार्टमेंट से एनओसी लेनी पड़ेगी। ओवरऑल ऑनलाइन स्टॉक मार्केट में ट्रेडिंग करने के लिए जो आप कह लो you know portfolio account मिलता है, जब उस पोर्टफोलियो अकाउंट के लिए आप साइन अप कर रहे होगे ना, तो उसमें टर्म्स एंड कंडीशंस में लिखा होगा कि आप सरकारी अफसर नहीं होने चाहिए। वो अलग बात है कि आप अपनी पर्सनल कैपेसिटी में शेयर खरीद सकते हो। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आपको एसबीआई के पांच शेयर खरीदने हैं, या फिर कह लीजिए कि किसी और बैंक के पीएनबी के मान लीजिए दस शेयर खरीदने हैं, किसी रेप्यूटेड कंपनी गिरजाइंस के चार शेयर खरीदने हैं, तो इस प्रकार की इन्वेस्टमेंट आप कर सकते हो, लेकिन आप फ्रीक्वेंट इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकते हो।
आज की न्यूज में एक और चीज लिखी हुई जो सब रूल है IAS के 16 क्लॉज 4 के, उसमें ये साफ-साफ लिखा हुआ है कि frequent investments are not allowed. कभी-कभी ऑकेजनली आपने अपने पर्सनल सेविंग के लिए अपनी तनख्वाह से इन्वेस्टमेंट करके शेयर स्टॉक खरीद लिया, लेकिन समय-समय पे आप शेयर स्टॉक खरीद रहे हो, बेच रहे हो, खरीद रहे हो, बेच रहे हो, तो this is a sort of speculation. और as an IAS, IPS, IFS और गवर्नमेंट सर्वेंट आप ये नहीं कर सकते। एक और बात दोस्तों, जब भी प्रॉपर्टी की बात की जाती है कि हाँ भाई एक सिविल सर्वेंट के पास कितनी प्रॉपर्टी, तो उसमें दो प्रकार की प्रॉपर्टी होती है। एक तो मूवेबल प्रॉपर्टी होती है, एक होती है इमूवेबल प्रॉपर्टी। तो अगर किसी सिविल सर्वेंट के नाम पे मान लो कोई जमीन है, कोई फ्लैट है, कोई घर है, तो वो इमूवेबल प्रॉपर्टी है। लेकिन अगर कोई शेयर है, कोई स्टॉक है, कोई बॉन्ड है, तो उसको आप मूवेबल प्रॉपर्टी बोलोगे। तो basically share stocks movable property होती है और इस पर्टिकुलर मूवेबल प्रॉपर्टी में अगर एक IAS, IPS और IFS ऑफिसर फ्रीक्वेंटली इन्वेस्ट करता है, शेयर खरीदता है, बेचता है, भले ही छोटे क्वांटम में खरीदे बेचे, तो उसको स्पेकुलेशन की कैटेगरी में काउंट किया जाएगा। और rule 41 of the conduct rules ये बोलते हैं कि IAS, IPS और IFS सर्विस का कोई भी मेंबर स्पेकुलेट नहीं करेगा, ना ही स्टॉक्स में, ना ही शेयर्स में और ना ही किसी और प्रकार के इन्वेस्टमेंट में। ऑकेजनल इन्वेस्टमेंट कर सकता है, थोड़े बहुत शेयर वगैरह खरीद लिए, बट स्पेकुलेशन नहीं कर सकता, फ्रीक्वेंट खरीद बेच नहीं सकता। और जैसा कि मैंने आपको बताया दोस्तों कि अक्सर कर IAS, IPS और IFS officers के ऊपर बहुत सी रिस्ट्रिक्शंस लगाई जाती हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप यहां पे 16 क्लॉज 3 पढ़ो तो no member of the service shall except with the previous knowledge of the government acquire any immovable property by lease, dispose of by lease, mortgage, sale, gift any immovable property, provided that previous sanction of the government shall be obtained if any such transaction is with a person having official dealing. देखिए अब क्या है, एक सिविल सर्वेंट खुद के नाम पे जो प्रॉपर्टी खरीद रहा है, बेच रहा है, उसके बारे में उसको प्रायर नॉलेज देनी है सरकार को, सरकार को इंटीमेट करना है। तो कल की डेट में आप IAS, IPS बन जाते हो तो कोई भी फ्लैट लैंड खरीदोगे आपको सरकार को बताना है। बट कुछ लीगल इश्यूज कुछ दिन पहले उठ गए थे कि ओवरऑल जो स्पाउस है, जैसे कि एक मेल IAS ऑफिसर है तो उसकी वाइफ हो गई, या फिर एक फीमेल IAS ऑफिसर है तो उसका हस्बैंड हो गया। अब ऐसे केस में जो स्पाउस है, जो पार्टनर है IAS ऑफिसर का, उसके ऊपर भी यहां पर रिस्ट्रिक्शन लगाई गई कि उसके नाम पे भी प्रॉपर्टी नहीं ले सकते। लेकिन बात यह उठती है दोस्तों कि कई IAS officers के जो पति या जो पत्नियां होती हैं वो खुद में बहुत काबिल होती हैं, कॉर्पोरेट सेक्टर में कोई बहुत बड़ी जगह पे काम कर रही होती हैं, तो वो अपने पैसों से भी प्रॉपर्टी खरीद सकती हैं। तो उस केस में IAS ऑफिसर के ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी डालना कि वो उसका स्पाउस या उसकी स्पाउस घर खरीद रही है, जमीन खरीद रही है अपने पैसों से, और उसके लिए भी IAS ऑफिसर को अपने डिपार्टमेंट में नोटिस देना पड़ रहा है, तो फिर उसके डिपार्टमेंट वालों से पूछ रहे हैं अपना अकाउंट बैलेंस देखो। चूंकि देखो जब भी ओवरऑल आप रिपोर्ट करोगे ना कि आपने इस इन्वेस्टमेंट में खर्चा किया है तो आपका डिपार्टमेंट आपसे प्रूफ मांगेगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल आपकी बेसिक पे है साठ हजार रुपए, तो दो महीने की बेसिक पे हो गई एक लाख बीस हजार रुपए। आप कोई डेढ़ लाख रुपए का सामान खरीदते हो, मार्केट से जाते हो, मान लो आप तनिष्क में जाके कंगन खरीदते हो, तो उस कंटेक्स्ट में जो डेढ़ लाख रुपए का आपने पेमेंट किया है ना, ये आपको दिखाना पड़ेगा कि आपने कहां से किया, आपकी तनख्वाह में से कटा या आपने क्रेडिट कार्ड में से पेमेंट किया। सरकार एक एक चीज का हिसाब रखती है। तो ऐसे केस में एक IAS, IPS या IFS ऑफिसर का अगर हस्बैंड है या फिर अगर उसकी वाइफ है, तो वो अपनी कमाई से अगर कोई प्रॉपर्टी खरीदते हैं तो उसमें IAS को सरकार को इंटीमेट नहीं करना चाहिए। लेकिन सरकार बोलती है इंटीमेट करना पड़ेगा। लोकायुक्ता में मैटर पहुंचा, लोकपाल में, लोकपाल में डिसीजन ये निकल के आया कि अगर आपका स्पाउस अपनी कमाई से घर खरीदता है या कोई और एसेट खरीदता है और आपने उसको फंडिंग नहीं की है, तो उस केस में आपको डिपार्टमेंट में इंटीमेट करने की जरूरत नहीं है। तो मान लीजिए कोई एक IAS ऑफिसर है एक्स वाई जेड, उसकी वाइफ है एबीसी, उसकी वाइफ एबीसी अपने पैसों से या उसकी वाइफ को उसके घर वाले पैसे देते हैं, और अगर वो कोई घर खरीद लेते हैं तो उस कंटेक्स्ट में इस IAS ऑफिसर ने पैसों के रिस्पेक्ट में कोई मदद नहीं की। अगर इस IAS ऑफिसर ने पैसों के रिस्पेक्ट में कोई मदद नहीं की है तो इसको डिपार्टमेंट में इंटीमेशन देने की जरूरत नहीं है। तो क्या है ना कि सरकार overall IAS, IPS, IFS officers के ऊपर इतने ज्यादा रिस्ट्रिक्शंस डालती है कि ओवरऑल उनके लिए चीजें करना मुश्किल हो जाता है। अब सरकार का भी इंटेंशन गलत नहीं है, कहीं ना कहीं करप्शन में IAS, IPS officers इन्वॉल्व ना हो इसलिए ऐसा किया जाता है। बट ऑब्वियसली बात है, जो IAS, IPS और IFS ऑफिसर करप्शन कर रहा होगा वो कोई भी चीज अपना या अपने वाइफ के नाम पे रखेगा ही नहीं। तो बेटर ये रहेगा कि इस करप्शन को पॉइंट आउट करने के कोई और तरीके ढूंढे जाएं, ना कि इस प्रकार के आपके लोग बहुत से लीगल इंटेंगल्स इंपोज कर दिए जाएं एक IAS या IPS के ऊपर। आपकी इसके बारे में क्या राय है नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। आशा करता हूं यहाँ पे कुछ ना कुछ यूजफुल आपको जानने को मिला हो। Have a great day friends, good bye. Video को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिएगा, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा लोग साथ लेक्चर को शेयर करना। Have a great day friends, good bye, ध्यान रखिए अपना।